दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे चैनल में। तो अभी मैं जो आपको टीम अवेलेबल करवाने जा रहा हूँ, जो प्रीव्यू देने जा रहा हूँ, वो देने जा रहा हूँ South Castries Lions versus Central Castries Window Heritage का, Dream eleven Saint Lucia T ten blast का। ठीक है? तो बाकी जो अभी लीग से अभी जो मैच चल रहे हैं वो तो अच्छा चल रहा है मेरे लिए। जो मैंने टीम आपको अवेलेबल करवाई थी वो तो टीम इस टाइम धमाल कर रही है, जो पहले नंबर पर चल रही है। जो कैप्टन वाइस कैप्टन पेयरिंग थी वो बिल्कुल दुरुस्त बैठी है। ठीक है? I think आप सब लोग जिन्होंने ज्वाइन किया होगा उस टीम के साथ वो उस टाइम फर्स्ट नंबर पे ही होंगे टी टेन में। तो बताना चाहूँगा आपको यहाँ पे आ, मैं अभी जो मैच क्लियर कवर करने जा रहा हूँ वो है Dream eleven Saint Lucia T ten blast का। ठीक है? तो इसके मैं आपको कुछ प्रीव्यू दूंगा, कुछ आपको इन्फॉर्मेशन दूंगा इसके लिए कि कौन सा प्लेयर आपको लेना चाहिए, कौन सा प्लेयर आपको नहीं लेना चाहिए, क्योंकि तकरीबन इसमें वेस्ट इंडीज़ स्वैग है सारा। ठीक है? तो क्योंकि वेस्ट इंडीज़ में ही मैच हो रहे हैं डोमिनिकन रिपब्लिक में, तो आप इजीली यहाँ से मैनेज देख सकते हो कि कौन सा प्लेयर खेल रहा है, कौन सा नहीं खेल रहा है, क्योंकि किसका प्रदर्शन सही है, किसका प्रदर्शन सही नहीं है। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं बोलना चाहूँगा, जिन लोगों ने अभी सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें, घंटी का बटन क्लिक कर लें और टेलीग्राम ज्वाइन कर लें। टेलीग्राम मेरा आईडी है, सर्च करेंगे आप at the rate dream eleven was, ठीक है? तो आप इसको वन टू थ्री के साथ सर्च करके आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो वहाँ पे मैं जो लेटेस्ट जो लास्ट टीम होती है मैं वहीं देता हूँ आपको। तो then अभी हम जो इन्फॉर्मेशन करेंगे वो करेंगे सेंट लूसिया का ग्राउंड के बारे में कि वो उसका जो पिच है वो कैसा बिहेव करता है। पिच जो उसका बिहेव करता है वो बैलेंस पिच रहता है, ठीक है? क्योंकि पेसर्स के लिए वो सब कुछ है, स्पिनर्स के लिए कुछ भी अवेलेबल नहीं है उस पिच पे। तो वैसे बैलेंस, ओवरऑल बैलेंस रहेगा, ठीक है? लेकिन जो सबसे ज़्यादा इसमें मतलब जिसको इम्पोर्टेंस है वो है पेसर्स को। सबसे ख़तरनाक जो टॉप प्लेयर इस this venue में है वो है हमारे जॉनसन चार्ल्स। ये तो आपको जानते ही हैं कि जॉनसन चार्ल्स एक वेस्ट इंडीज़ प्लेयर हैं, ये बल प्लेयर। तो वेस्ट इंडीज अभी इनका बल्ला चल नहीं रहा है, लेकिन इनकी एवरेज अगर आप मान के चलें दो साल का इनका स्टैट देखा जाए तो टी टेन मैचेस में तो इनका बल्ला बहुत बोला है और ये पैंतीस की एवरेज और छत्तीस की एवरेज से स्कोर बना रहे, लगभग चालीस स्कोर ये हर मैच में लगाते हैं। इस बार अभी नहीं लगाया हुआ है, अभी का अगर स्टेटस इनका मैं देखूँ यहाँ पे तो चौबीस पॉइंट dream11 दिए हैं, लेकिन ड्रीम टीम में थे। दूसरे नंबर पे आते हैं इनके इन्हीं के टीम के डब्ल्यू इंग्लिश, फिर आते हैं सी कैलेंडर। ये इन प्लेयरों को आप ले सकते हो। इनकी टीम के बॉलर्स को अगर आप लेना, एस लियो है, बैप्टिसी है, एक्स गैब्रल है, ठीक है? तो ये इनके बॉलर आ गए। बॉलरों की एवरेज तकरीबन हर मैच में एक एक विकेट की रहती है। दूसरी टीम की अगर बात करें तो एस नेतराम है सी सी एम एच के, जिन्होंने दस मैचों में तकरीबन बाईस की औसत से एक सौ पैंसठ के स्ट्राइक रेट से ये खेला है, ठीक है? और बताना चाहूँगा यहाँ से आपको इनके जो बॉलर्स हैं वो के अर्नड हैं, ठीक है, ए विप्सरो हैं, तो इनके साथ आप जा सकते हैं।
इसमें अगर स्टैट्स की बात करें तो टी टेन स्टैट्स का एवरेज टोटल स्कोर जो रहता है 87 रहता है। अगर फर्स्ट इनिंग का स्कोर किया जाए तो 93 एवरेज अगर रहेगा पिछले पाँच मैचों का वेस्ट किया जाए तो 87 एवरेज स्कोर है यहाँ पे। Toss winner up to bat first जो करता है वो 60 परसेंट करते हैं और जो टीम बॉलिंग फर्स्ट करती है वो विन्स करती है 60 परसेंट, ठीक है। तो आप इसको ध्यान से देख सकते हो। यहाँ पे 2007 के भी वर्ल्ड कप मैचेस हुए थे, आपको इसके बारे में इंफॉर्मेशन तो होगी ही होगी, ठीक है ना सर। तो दोस्तों मैं बात दोबारा से कह रहा हूँ कि जिन लोगों ने अभी जो नए चैनल पे आए हैं अभी वो सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। सब्सक्राइब करने के बाद घंटी ज़रूर दबाइएगा ताकि आपको पता लग सके कि आप कौन सी मैं वीडियो लगा रहा हूँ, कौन सी वीडियो नहीं लगा रहा हूँ, आप उसमें इंफॉर्मेशन आप कलेक्ट कर सकते हैं। पिछले अगर मैचों की बात की जाए तो एस सी एल ने तीन मैच जीते हैं और सी सी एम जो वीक टीम लग रही है इस टाइम उसने एक ही जीता है। तो ये भी आपको इसके बारे में इन्फॉर्मेशन ही है ही है, ठीक है। तो ओवरऑल जो पिछला मैच एस सी एल और सी सी एम के बीच हुआ था तो 131 पर टू बनाए थे इन्होंने। ये 6 जुलाई 2020 को पिछले साल हुआ था और दूसरी टीम 47 पे ऑल आउट हो गई थी। तो मान सकते हो आप कि कैसा ये मैच रहा होगा, ठीक है। तो बताऊंगा इसके लिए आप इन्फॉर्मेशन के साथ जा सकते हैं। तो अगर टीम की बात करें यहाँ पे तो मैं टीम्स बनाऊंगा यहाँ पे। सबसे पहले एस नेतराम को आप ले सकते हो, जी प्रॉस्पर को ले सकते हो यहाँ पे, जॉनसन चार्ल्स को ले सकते हो, डब्ल्यू इंग्लिश जिसके बारे में मैंने आपको वीडियो में बताया था, डी थॉम्सन को ले सकते हो, क्योंकि इन प्लेयरों को आप ड्रॉप नहीं कर सकते। जॉनसन चार्ल्स भी एक अच्छे प्लेयर हैं, आप इनको ले सकते। कैलेंडर हो गए यहाँ पे, ठीक है, ये प्रॉस्पर हो गए, और यहाँ पे मैं एक लूँगा एस लियो को, ठीक है, अच्छा प्लेयर है, पिछले मैचों में भी अच्छा प्रदर्शन किया हुआ है, तो आप इनको ले सकते हो। एस हाइल को लूँगा मैं यहाँ से, फिर एक्स गैब्रियल को लूँगा और ए जोसेफ को लूँगा यहाँ से, ठीक है। तो मैं इनके साथ जाऊँगा यहाँ से, और इसकी मैं जो कैप्टनी दूंगा अपनी वो यहाँ से जॉनसन चार्ल्स को देखिए, ये एक बहुत ही प्लस पॉइंट होता है। 54% लोगों ने इसको कैप्टनी दी हुई है, 54% मान के चलते हो, 54% आधे से ज़्यादा लोगों ने इसको कैप्टन बनाया हुआ है सीधा सीधा। लेकिन हम ये गलती नहीं करेंगे, हम अपनी कैप्टनी जो देंगे वो देंगे वीसी इसको दे देंगे और कैप्टनी अपनी मैं दूंगा एस लियो को। मैं यहाँ से जा सकता हूँ, डी थॉम्सन को दे सकता हूँ, तो आपको जैसा अच्छा लगे आप कर सकते हैं। smallleague के साथ जा सकते हैं आप, smallleague में ईजिली ये टीम विन करेगी यहाँ से। कुछ एडिशन होगी तो मैं आपको लास्ट में टेलीग्राम पे इन्फॉर्मेशन दे दूंगा। तो ये मेरी टीम है। यहाँ से अगर आपको चेंज करनी है तो विकेट कीपर सेक्शन में स्नेतराम और प्रॉस्पर की जगह से आप कोई किसी को हटा सकते हैं, रिस्क ले सकते हो। ज़रूरी नहीं है कि यही कॉम्बिनेशन चलेगा, कुछ अपना दिमाग भी लगाओ, कुछ अपना हमारा भी यूज़ करो, तो ईजिली आप एक टीम बनाओगे, ठीक है दोस्तों। धन्यवाद दोस्तों, लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा जितना हो सके, ठीक है। छः मिनट की वीडियो है, पूरी वीडियो देखिए ताकि आपको कुछ समझ आ सके और आप इसी प्रकार से टीम बना सको, क्योंकि ज़िंदगी में सीखना ज़रूरी है।
टीम तो मैं अभी बना के दे दूँगा, टीम तो आप भी बना दोगे, ठीक है ना, आप आंखें बंद करके भी टीम बना दोगे, लेकिन कुछ tricks and tips and tricks होते हैं जिनको यूज़ किया जाता है इसमें, तो उसके लिए मैं कुछ वीडियोस लाऊंगा आपके लिए जिससे आप कुछ बना सकते हो। धन्यवाद दोस्तों, आपका धन्यवाद कि आप मेरे चैनल पे आए और हमने अपने पूरी वीडियो देखी है। तो इस टीम के साथ आप जाके head to head and small leagues की टीम ईजिली आप लगा सकते हो, ठीक है। कुछ चेंज करनी हो तो अपने दिमाग से आप कर सकते हो। धन्यवाद दोस्तों।